lauki ki sabzi तो आप कई तरीके से बनाए होंगे। आज मैं लेकर आई हूँ लौकी के पत्तों की एक रेसिपी, जिसको बनाना बहुत सिंपल है, बहुत ही यूनिक रेसिपी है और खाने में ये बहुत बहुत स्वादिष्ट होता है। मैं संचारी वेलकम करती हूँ आप सभी का मेरी channel easy and healthy cooking में। यहाँ पर मैंने लिया है लौकी के पत्ते, ये बिल्कुल फ्रेश है। तो पहले हम इसको अच्छे से वॉश कर लेंगे एंड क्लीन कर लेंगे। उसके बाद इसको हमें राफली चॉप करना है। तो चॉप करने के लिए सारे पत्तों को हम इकट्ठा कर लेंगे और उसके बाद इसको अच्छे से हम फोल्ड कर लेंगे ताकि काटने में थोड़ा सुविधा हो। अभी इसको हम काट लेंगे रफली। बहुत ही यूनिक रेसिपी है, बहुत कमाल की लगती है ये जो रेसिपी बन के तैयार होगा। इसको एक बार घर में बनाइएगा डेफिनेटली। तो लौकी के पत्ते मैं सारे काट के रेडी कर चुकी हूँ। अभी क्या करेंगे, एक पैन में मैं डाली हूँ जस्ट दो चम्मच रिफाइंड ऑयल। इसमें अभी हम डालेंगे थोड़ा सा कलौंजी वन चम्मच, साथ में डालेंगे लहसुन के कलियाँ छः सात। लहसुन अगर आप ज़्यादा पसंद करते हो तो ज़्यादा डालें और साथ में डालेंगे हरी मिर्ची। मिर्ची आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालिए, लेकिन ये रेसिपी अगर थोड़ा सा तीखा हो तो खाने में बहुत ज़्यादा मज़ा आता है। अभी जस्ट डेढ़ से दो मिनट के लिए हम इसको फ्राई कर लेंगे ताकि लहसुन का जो एक कच्चा स्मेल होता है वो चला जाए। और दो से तीन मिनट हो चुका है। अभी हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। जो पत्ते हम काट के रखे थे उस पत्ते को हम एक मिक्सर ग्राइंडर में डालेंगे और डालने के बाद जो मसाला अभी हम भून के रेडी किए हैं वो मसाला को हम सारे डाल देंगे। लहसुन और ये कलौंजी और हरी मिर्ची से इसका जो टेस्ट है बहुत ही कमाल की आएगी। तो इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और थोड़ा सा पानी डाल के एक स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। तो सारे पत्तों को हम अच्छे से ब्लेंड करके एक स्मूथ पेस्ट बना चुके हैं। अभी चलते हैं फाइनल स्टेप में। अभी पैन गरम करके उसमें हम डालेंगे सरसों का तेल। ये जो रेसिपी है इसको आपको सरसों के तेल में ही बनाना है, क्योंकि सरसों के तेल से इसका जो खुशबू है, इसका जो टेस्ट है बहुत ही अच्छा आएगा। अभी सारे जो बैटर है इसको हम इसमें डाल दिए हैं। मीडियम फ्लेम में इसको हमें लगातार फ्राई करना है जब तक ना ये पैन छोड़ना शुरू करें। तो धीरे धीरे अब देखेंगे ये जो इसका कंसिस्टेंसी है ये गाढ़ा होता जाएगा। तीन से चार मिनट हो जाने के बाद ये काफ़ी थिक हो चुका है, इसका कलर भी चेंज हो चुका है। इस पे अभी हम डालेंगे नमक, थोड़ा सा चीनी डाल देंगे और साथ में डालेंगे थोड़ा सा turmeric powder. सारी चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है और फिर से हमें इसको भूनना है मीडियम फ्लेम में जब तक नहीं ये पैन छोड़ना शुरू करे। बहुत ही क्विक मेड रेसिपी है, खाने में ये बहुत कमाल की होती है। इसको आपको सिर्फ और सिर्फ वाइट राइस के साथ, प्लेन गरम राइस के साथ ही खाना है, तब जाके इसका मज़ा आप ले सकते हो। तो रेसिपी बन के रेडी है। अगर ये रेसिपी आपको थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा हो please subscribe my channel. Thank you very much.